हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। Freedom from hospital doctor Darbesh की एक नायाब देन है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को हॉस्पिटल जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें। अगर आप भी घर बैठे डॉक्टर दरबेश के बताए नुस्खों से लाभ उठाना चाहते हैं, स्वस्थ और सेहतमंद रहना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और हाँ, हमारे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।
दोस्तों, मैं डॉक्टर दरबेश आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel freedom from hospital में। दोस्तों, ठंड का समय है तो इस समय में आप थोड़ा अपना ध्यान रखिएगा। जो लोग खास करके माइनस टेम्परेचर में रहते हो वो तो पूरा ध्यान रखिएगा। बहुत सारा काढ़ा मैं बताता हूं, उसका इस्तेमाल करिए, इससे आपका इम्यूनिटी सिस्टम दोस्तों बना रहेगा। ये जो आसन का हमने अभी एपिसोड स्टार्ट किए हैं, खास करके पद्मासन के बाद अभी मैं आपको गोमुखासन के बारे में दोस्तों इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। और इसमें आरती आपको डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाएंगी किस तरीके से आपको गोमुखासन करनी है, गोमुखासन का फायदा क्या है, यानी काव पोच पे आपको दोस्तों कैसे जानी है, गाय का जो चेहरा होता है, मुंह होता है, उसके लेवल पे आप कैसे पहुंचोगे दोनों घुटने को एक साथ में जोड़ के। तो ये अभी आपको दिखाएंगे। और इसका जो बेनिफिट है दोस्तों आप सोच नहीं सकते, इतनी बेनिफिट है दोस्तों गोमुखासन में कि आपके अंदर जैसे कहते हैं ना, गाय का जो बैल का एक जो धैर्य, जो शांतपन, वो चीजें दोस्तों आ जाएगी। उसके अंदर की जो शांति वो आपके पास आ जाएगी दोस्तों। आप स्थिर हो जाओ, अगर आप स्थिर होगे तभी दोस्तों आपके अंदर क्रिएटिविटी आएगी, तभी आप अपना विकास कर पाओगे। बच्चों को बिल्कुल करना चाहिए, पद्मासन हो गया, गोमुखासन हो गया, सब बच्चों को दोस्तों करनी चाहिए। तो इस एपिसोड में आप देखो गोमुखासन किस तरीके से करते हैं और इसका दोस्तों फायदा कैसा कैसा आप तक पहुंचता है। जिसे भी दोस्तों जोड़ों की समस्या हमेशा रहती है, पेन रहती है, नर्वस सिस्टम जिसकी भी वीक है, जिनका मांसपेशी में हमेशा थकान रहती है, वो इसको करना चाहिए। हमेशा आपको जी नहीं लगता कोई काम करने के लिए दोस्तों, उसे गोमुखासन दोस्तों जरूर करनी चाहिए। ऊर्जा आएगा, थकापन जो है, जो आपके अंदर से टायर्डनेस है, वो दोस्तों खत्म हो जाएगी। इसके साथ साथ अपना एक्यूप्रेशर दोस्तों डेली करो, रोजाना जो भी अपना एक्यूप्रेशर करेगा उसको दोस्तों थोड़े दिन में लाभ मिलेगा ही मिलेगा। दवाई से आप दूर जाओगे ही जाओगे, अस्पताल आपको नहीं जाना पड़ेगा। मेरी किताब my health in my hand में ये है अंग्रेजी, इसमें ढाई हजार से ज्यादा टिप्स मैं रखा हूं दोस्तों, आप इसका लाभ उठाओ। एक्यूप्रेशर की पूरी नॉलेज है और ayurveda का पूरा ज्ञान, आप इसका लाभ उठाएं। इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का किताब है, इंडिया में अवेलेबल है, online अमेज़न पे, आप इसको तुरंत मंगाइए दोस्तों। और ये देखिए दोस्तों, ये है हिंदी वाली किताब, 600 पेज की किताब है, फोर कलर में पूरा बनाया गया है। घर में एक किताब आप रखोगे तो आपके घर में किसी भी तरीके का बीमारी एंट्री नहीं कर सकता दोस्तों।
तो ये आप सबके लिए मेरी रिक्वेस्ट है और सजेशन भी है, एडवाइस भी है। तुरंत अभी का अभी इसको ऑनलाइन से मंगाएं अमेज़न से और इसका फायदा उठाइए दोस्तों। जब आपके पास पहुंच जाए किताब, कोई चीज़ समझ नहीं पाते हो तो व्हाट्सएप करके मेरे से पॉइंट्स वगैरह भी लिखवा सकते हो। Thank you very much दोस्तों। चलिए शुरू करते हैं। आरती अपना डेमोन्स्ट्रेट करेंगी और आपको सिखाएंगी किस तरीके से गोमुखासन दोस्तों करनी है। तो दोस्तों अब शुरू करते हैं गोमुखासन, जिसका फायदा मैंने आपको इतना सारा बताया। अब है कि करोगे कैसे, करने की विधि हमारा अभी आपको बताएंगे मॉडल आरती। तो आरती, पहले आप रिलैक्स्ड हो जाइए, उसके साथ साथ थोड़ी गहरी सांसें अंदर लेना है दोस्तों और बाहर निकालनी है। अंदर गहरी सांसें लेनी है, फिर बाहर निकालनी है। ऐसे कम से कम पांच बार दोस्तों करनी है। देखिए कैसे कर रहे हैं, रिलैक्स्ड, आराम आराम से दो दो सेकंड तीन तीन सेकंड रोक के फिर हाथ की मुट्ठी खोलते सांस बाहर निकालनी है। Very good, well done, very good. इसका मतलब यह है कि हम शरीर को थोड़ा से वार्म अप कर रहे हैं और शरीर को शांतचित कर रहे हैं, आसन के लिए तैयारी कर रहे हैं अपने शरीर का, अपने मांसपेशियों का, अपने नर्वस सिस्टम का, अपने कंप्लीट स्ट्रक्चर का, शरीर का, मन का। तो दोस्तों अब हम आपको दिखाएंगे गोमुखासन। जैसे कि थोड़ी देर पहले ब्रीदिंग करके दिखाया गया कि रिलैक्स्ड हो जाइए पहले और आसन के लिए तैयार हो जाइए, यानी शरीर आपका कहीं ना कहीं शांत होगा और जो अशांति है, जो आपकी टेंशन है, स्ट्रेस है, एंजाइटी, ये सब दूर हो जाएगा ब्रीदिंग के कारण। और उसके बाद डीप ब्रीदिंग जैसे ख़त्म होती है, आप अपना आसन शुरू कर सकते हो। तो पहले हम राइट लेग जो है उसको लेफ्ट लेग के ऊपर लाएंगे और एक गोरू के मुंह यानी गोमुखासन यानी गोरू के मुंह जैसे आसन, इसके लिए हमने तैयार हुए। और जो पैर आपका ऊपर रहता है वही हाथ आपको ऊपर लेनी है और अपना पीछे शरीर के पीछे की तरफ लेना है, और जो हाथ नीचे से लाएंगे वो वाला पैर आपका नीचे रहा। अब मैं आपको पीछे का भी दिखाऊंगा किस तरीके से आपको दोनों हाथ का उंगलियों को फंसानी है आपस में। मगर ये देखिए पैर किस तरीके से आपका एक दूसरे के ऊपर चढ़ा हुआ है और एक आकृति बनी हुई है जिसे हम लोग गोमुखासन कहते हैं, गोरू के मुंह जैसे आसन। बहुत लाभ है दोस्तों इसका। अभी इसका लाभ मैंने आपको कई बताया हूँ और, और भी बताऊंगा। तो ये आप देखिए, शांत चित रहनी है। ये देखिए पीछे से कैसे उन्होंने अपने दोनों हाथों को फंसाए रखे हैं। चेहरा देखो बिल्कुल शांत है। दोनों हाथ को देखिए कैसे फंसा के रखी हैं आपस में, और दोनों पैर को का पोजीशनिंग देखिए। जो नीचे वाला पैर है उसका जो एंकल एंड एल्बो का पोजीशन है वो आनस के नीचे है, और दूसरा पैर उसके ऊपर देखिए किस तरीके से है, और आपस में दोनों हाथ की उंगलियां फंसे हुए हैं, रीढ़ की हड्डी सीधे। ये ध्यान में रख के दोस्तों करिएगा, कम से कम एक मिनट दो मिनट एक एक पोजीशन में आप रहिए। तो ये है दोस्तों गोमुखासन। तो बीच बीच में आप दोस्तों देखिए कैसा स्ट्रेचिंग करके दिखा रही हैं आरती। ऐसे स्ट्रेचिंग थोड़ा देर आप कर लीजिएगा, जिससे थोड़ा फ्लेक्सिबिलिटी मोबिलिटी आपकी बढ़ जाएगी, और इससे आपका घुटना एंकल वगैरह का दर्द भी दोस्तों चला जाता है। और ख़ास करके गोमुखासन हो या पद्मासन वगैरह हो, अगर आप करते हो इस तरीके का स्ट्रेचिंग दोस्तों जरूर करिएगा। देखिए किस तरीके से कर रही हैं, वेरी गुड, वेल डन, करिए करिए इस तरीके से दोस्तों आप करते रहिए। और थोड़ा देर ऐसा बैठ भी सकते हो, ऐसा ही रहिए, ऐसे कुछ समय के लिए दोस्तों आप रह सकते हो। इससे आपका Shoulder की दर्द दोस्तों भी दूर होता है, Hip आपका मजबूत होता है, Hip जॉइंट में दोस्तों काफ़ी फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ती है और बहुत बेहतरीन, ये भी एक तरह से आसन ही है। एक पोजीशन में आपने रुके हुए हो और मूवमेंट एक बार करके आपको दिखाते हैं कैसे मूवमेंट करनी है। इस तरीके से आपको मूवमेंट करनी है। वेरी गुड, बहुत लाभकारी है और इससे आपको बड़ा आराम भी मिलता है दोस्तों। एक तरह का मसाज ही हो जाती है पूरी सारे जॉइंट्स की और मांसपेशी की। अब हम गोमुखासन का दूसरा लेग का जो हम करना चाहते हैं आपको करके दिखाते हैं, आप देख के अपने आप में फिर करिएगा, देखते रहो और करते रहो। फिर लेफ्ट लेग अब ऊपर आ गया और लेफ्ट हैंड आपका फिर ऊपर की तरफ से जाएगा इस तरीके से। ऐसा ही पीछे वो दोनों हाथ का उंगलियां फंस गए, रीढ़ की हड्डी सीधे, वेरी गुड। कितना देखो स्थिर है, शांतचित्त, और पूरा अपने आप को सीधे पोजीशन में रखना है। देखो कैसे पैर दोनों आपस में फंसे हुए हैं, दोनों घुटना गोरू के मुंह जैसे आकृति बनी हुई है, यानी गोमुखासन। पीछे का भी देख लीजिए एक बारी, कैसे हाथ आपस में कैसे टच किए हुए हैं। पैर का पोजीशनिंग, शांत चित्त रहना होता है, यही इसके लाभ है। रीढ़ की हड्डी काफ़ी रिपेयर हो जाता है, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस कभी नहीं होगा, कमर दर्द, लंबर स्पॉन्डिलोसिस भी दोस्तों कभी नहीं होगा, हिप जॉइंट में दोस्तों कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, गायनिक प्रॉब्लम लेडीज का सारा दूर हो जाता है गोमुखासन से। तो दोस्तों थोड़ा बीच बीच में ऐसे रिलैक्स्ड होके आप ब्रीदिंग भी कर सकते हो, अलग अलग फ्री हैंड एक्सरसाइज भी कर सकते हो। तो आरती आपको करके दिखा रही है। दोस्तों एक चीज़ याद रखो, जो गोमुखासन होता है यानी जो काउ फेस पोज होता है, इससे आपके शरीर में लचीलापन बढ़ता है। गोमुखासन करने से शरीर में आपका फ्लेक्सिबिलिटी, मोबिलिटी आती है। देखिए कैसे फ्री हैंड एक्सरसाइज थोड़ा थोड़ा करनी भी चाहिए, इससे आपको थोड़ा रिलैक्सेशन मिल जाती है एक आसन से निकलने के बाद। यह दोस्तों मधुमेह यानी डायबिटीज़ को कंट्रोल करने के लिए गोमुखासन बहुत बेस्ट है। याद रखो, सारे लोग जो परेशान हो डायबिटीज़ से, ये आप रोजाना करना चाहिए आपको गोमुखासन। इसके साथ साथ अगर आपकी मांसपेशियां कमजोर हैं तो आपको गोमुखासन जरूर करनी चाहिए। इसके साथ साथ अगर आपको हमेशा तनाव रहता है, आपको हमेशा चिंता घेरा रहता है, तो आपको गोमुखासन के साथ साथ ऐसे रिलैक्सेशन एक्सरसाइजेस की आदत दोस्तों करनी चाहिए। इसके साथ साथ दोस्तों आपको मैं बताना चाहूँगा, जिनकी स्नायु मंडली यानी नर्वस सिस्टम जिसकी वीक है, यह आसन उसको शक्ति प्रदान करता है और मन को नियंत्रित दोस्तों रखता है। जिसकी ब्लड प्रेशर हाई होती है, उच्च रक्तचाप जिनकी है, उनको यह आसन दोस्तों जरूर करनी चाहिए। इस आसन की नियमित रूप से अभ्यास करने से हमारी तनाव कम रहती है, जिसके कारण हमारा weight loss होती है।
जो पतले होना चाहते हो वो गोमुखासन जरूर करो। स्लिम एंड ट्रिम अगर रहना चाहते हो तो आपको गोमुखासन जरूर करने चाहिए। टखनों में, कुल्हों में, जांघों, कंधे, पीठ और छाती के मांसपेशियों को अगर आपको मजबूत करना है, उसमें थोड़ा फ्लेक्सिबिलिटी लानी है, मोबिलिटी लानी है, उसकी इलास्टिसिटी अच्छा करना है तो दोस्तों यह आसन आपको जरूर करनी चाहिए। यह घुटनों को शक्तिशाली बनाता है, आर्थराइटिस की बीमारी से दोस्तों दूर रखता है, पैरों की नाड़ियों को स्वस्थ रखता है, अंडकोश की वृद्धि को दोस्तों ये रोकता है और मेल के अंदर यानी मर्दों के अंदर जो वीर्य संबंधित विकारों को ये दूर करता है दोस्तों। इसका मतलब है जिनको सेक्सुअल समस्या है, जिनका सेक्सुअल प्रॉब्लम है, जिनको अपने पार्टनर को सेटिस्फाई करने के लिए दिक्कत होती है, वो ये आसन को जरूर अभ्यास करके करनी चाहिए। इससे आपकी सेक्स की क्षमता दोस्तों बढ़ेगा, आपकी स्नायु की क्षमता दोस्तों बढ़ेगी। तो अगर आपको आर्थराइटिस है, रिमेटॉइड आर्थराइटिस या ऑस्टियोआर्थराइटिस, इसको नहीं करनी चाहिए। घुटने में अगर बहुत ज़्यादा समस्या है, ये सब चीज़ों से दोस्तों बचनी चाहिए। रोजाना आप आदत करके करते हो, अगर आपकी इंसोमिनिया प्रॉब्लम है दोस्तों जड़ से खत्म हो जाएगी। डाइजेस्टिव सिस्टम अगर आपका खराब है, रोजाना अगर आप गोमुखासन की आदत करते हो तो आपका डाइजेस्टिव सिस्टम दोस्तों बढ़िया हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं इसका लाभ उठाओगे, बढ़िया से आप लोग करोगे। आज मैं डॉक्टर दरबेश और आरती जो मिलके हमने इस वीडियो को आपके लिए प्रस्तुत किया है, उम्मीद करता हूं इसका दोस्तों लाभ उठाओगे, तभी तो अच्छा लगेगा। मैं हमेशा कहता हूं नेचुरल जिंदगी जियो, ऑपरेशन थिएटर से बच सकते हो आप, अस्पताल एडमिट होने से बच सकते हो। एक बार अगर कोई जाता है अस्पताल फिर उसको बार-बार जाना पड़ता है। इसलिए हम freedom from hospital के माध्यम से आप लोगों को नॉलेज दे रहे हैं, आप लोग को टेक्निकलिटी के साथ समझाने की कोशिश करते हैं कि आप नेचर के साथ कैसे समझौता करोगे, कैसे आप तालमेल बिठाओगे और अच्छा ज़िंदगी जियोगे। ये सारी बातें मैं अपनी किताब my health in my hand Hindi 600 page की किताब, ये online अमेज़न पे अवेलेबल है और ढाई हज़ार से ज़्यादा टिप्स हैं दोस्तों। जो इसको मंगाना चाहते हैं तत्काल मंगाइए और इसका फ़ायदा उठाओ दोस्तों, क्योंकि इसमें acupressure की पूरी ज्ञान और ayurveda की सारी नॉलेज दिया हूँ। उम्मीद करता हूँ इसका फ़ायदा बहुत सारे लोगों को हो रहा है, आप लोग को भी होगा। इसकी अंग्रेजी किताब भी देख लीजिए एक बारी, जो लोग हिंदी नहीं पढ़ पाते हैं उनके लिए है अंग्रेजी किताब, उसकी सेम टू सेम हिंदी को अंग्रेजी में अनुवाद किया गया है, सेम फोटोग्राफ्स वगैरह दिया गया है और नॉलेज पूरा पूरा ऐसा ही है और ढाई हज़ार से ज़्यादा टिप्स हैं। उम्मीद करता हूँ ये सब का भी दोस्तों लाभ उठाओगे। अपने जीवन में कुछ ना कुछ अच्छा काम दोस्तों करते रहो, क्रिएटिविटी वर्क अपने आप में जोड़ के रखो, जिससे आपका जीवन जो है बेहतर हो और आप एक अच्छा ज़िंदगी जी सको। तो ये हमारी एक प्रयास थी आरती और मेरा। उम्मीद करते हैं आगे भी आप लोग ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा यार दोस्त के बीच में शेयर करेंगे, इसका लाभ उठाएंगे, अपने घर में प्रैक्टिस करेंगे, अपने परिवार को सबको आदत बनाओ दोस्तों, आसन करो, प्राणायाम करो, मेडिटेशन करो, इसी में दोस्तों भलाई है। तो आज का वीडियो दोस्तों यहीं पे समाप्त करते हैं। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।